नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel K N C KUSUM NET classes में। तो जो साथी हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन का बटन क्लिक कर लीजिए, ताकि अगली बार कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी और बेहतरीन तरीके से संभव हो सके। जो नए व्यूअर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनको मैं बता दूं, यहाँ पर हम लोग UGC NET JRF की तैयारी इतिहास विषय के साथ करते हैं। यदि आप किसी अन्य विषय के साथ UGC NET की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल के साथ पेपर वन की तैयारी के लिए जुड़ सकते हैं। उसके अलावा यदि आप सिविल सर्विसेज के छात्र हैं तो आप अपने ऑप्शनल पेपर इतिहास की तैयारी के लिए एवं GS पेपर इतिहास की तैयारी के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो साथियों, एक बार सिलेबस को निकाल लीजिए और सिलेबस के यूनिट टू वाले हिस्से में चलेंगे, जहां पर हम लोग पोस्ट मौर्यन डायनेस्टी के बारे में बात कर रहे थे, जिसमें लगभग हमारी सारी बातें हो गई थी। कुछ चैप्टर पोस्ट मौर्यन डायनेस्टी में छूट गए थे, जैसे post Mauryan art art and architecture तो हो गया था मेरे ख्याल से, पोस्ट मौर्यन लिटरेचर बचा हुआ था। उसके बाद हमारा बचा हुआ था ट्रेड एंड कॉमर्स और संगम साहित्य और कुषाण काल के कुछ सिक्कों के बारे में हमें बात करना है, यानी इस पे लगभग तीन से चार लेक्चर और आएंगे। उसके बाद पोस्ट मौर्यन फेज लगभग खत्म हो जाएगा। तो आज के लेक्चर में हम लोग कवर करने वाले हैं पोस्ट मौर्यन लिटरेचर के बारे में। तो आप हेडिंग दे दीजिए पोस्ट मौर्यन लिटरेचर, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे से रह रहे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो चलिए, आप हमेशा की तरह हमारे साथ चीज़ों को लिखते चलना और लिखने से ज़्यादा समझने की कोशिश करना। ध्यान रखना, जब आप नोट्स बनाइएगा तो हमेशा सब्जेक्टिव फॉर्मेट में नोट्स को बनाइएगा, ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में नोट्स को नहीं बनाइएगा। तो चलिए फिर मैं मानकर चल रहा हूं कि आपने हेडिंग डाल दिया है पोस्ट मौर्यन लिटरेचर। ठीक है, पोस्ट मौर्यन लिटरेचर हिंदी में यदि आप पढ़ते हैं तो मौर्योत्तरकालीन साहित्य इसे बोला जाएगा। ठीक है, चलो, इसमें मुख्य तौर पे हमारे पास सोर्सेज के रूप में लगभग 10 से 11 सोर्सेज हैं जिनको हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। इसमें कुछ सोर्सेज ऐसे हैं जिनको जब मैं हम लोग किसी डायनेस्टी के बारे में पढ़ाई कर रहे थे तो वहाँ पर स्पेशली उसको हमने पढ़ाया था। जैसे जब हम लोग शुंग वंश पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हमने बताया था आपको महाभाष्य के बारे में। ठीक है, महाभाष्य के राइटर कौन थे? पतंजलि, जो कि पुष्यमित्र शुंग के दरबार में रहते थे। तो जहाँ जहाँ पे हम लोग स्पेशली पढ़े थे किसी डायनेस्टी को तो वहाँ पे स्पेशली उनके सोर्सेज के रूप में भी इन सभी को पढ़ा था। यहाँ पर हम लोग सम्मिलित तरीके से कलेक्टिव रूप में एक जगह पे सभी को पढ़ेंगे। यहाँ पर कुछ स्पेशल है, उसमें manusmriti है और yagvalakya smriti है, जिससे सवाल हमेशा पूछा जाता है। इस बार वाले भी एग्जामिनेशन में सवाल पूछा गया था। तो चलिए फिर आप हेडिंग डाल लीजिए और लिखिए एक तरफ Post Mauryan dynasty में 10 से 12 लिटरेचर हमारे पास हैं, उनमें से मुख्य तौर पे स्मृति ग्रंथ हैं, उनमें मुख्य तौर पे स्मृति ग्रंथ हैं। स्मृति के बारे में बताया गया है कि स्मृति, स्मृति क्या होता है साथियों, आपके मेमोरी के आधार पे आप किसी चीज़ को लिखते हो उसी को स्मृति बोला गया है। तो भारतीय इतिहास में दो स्मृति, तीन स्मृति बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं, जैसे manusmriti, हाल ही में इसको लेकर विवाद भी छिड़ा है क्योंकि केबीसी में अमिताभ बच्चन ने एक सवाल पूछा था कि अंबेडकर ने हिंदू धर्म के आ, किस ग्रंथ को जलाया था। तो हिंदू धर्म का बहुत ही पुराना ग्रंथ हुआ करता था जिसमें कानून के बारे में बातें की गई थी, manusmriti के बारे में। तो 25 दिसंबर को इसको जलाया गया था डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा। तो यह सवाल केबीसी में दरअसल पूछा गया था, तो इसको लेकर के अमिताभ बच्चन पे अभी हाल फिलहाल में एफआईआर भी करवाया गया है उत्तर प्रदेश में। तो manusmriti के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे yagvalakya smriti, और इन दोनों से लगभग हर एग्जामिनेशन में आपसे सवाल पूछे जाते हैं। तो ध्यान रखिए, टोटल स्मृति 36 हुए हैं। ऐसा कौन कहता है? ऐसा पद्म पुराण कहता है। पुराण कितने हैं टोटल? 18 हैं। तो पद्म पुराण में यह बताया गया है कि भारतीय इतिहास में टोटल 36 स्मृति हैं, 36। उसके बाद वृद्ध गौतम, ठीक है, गौतम सूत्री से कहते हैं, इसमें बताया गया कि 56 प्रकार के स्मृति हैं हमारे पास। उसके अलावा वीर मित्रोदय नामक ग्रंथ में 57 टाइप्स के स्मृति के बारे में चर्चा की गई है। चलिए इसमें देखिए, आप पहले हेडिंग डालिए manusmriti, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको जानना भी चाहिए। manusmriti का जो रचना है सेकेंड सेंचुरी बीसी है, और इसी समय का यह भी है सेकेंड सेंचुरी बीसी का yagvalakya smriti भी है। तो हम लोग एक एक करके दोनों को पढ़ेंगे। manusmriti लिख लीजिए सेकेंड सेंचुरी बीसी, और इसमें बताएं इसके जो रचयिता हैं उनका नाम है मनु, ठीक है। इसके जो फाउंडर हैं, इसके जो जनक हैं, इसके इसमें जो वोकल दिया है उनका नाम है मनु। और मनु ने जो स्मृति लिखा उसी को बोला गया manusmriti. इसमें दरअसल हिंदू धर्म के लॉ कोड के बारे में चर्चा की गई है। यह श्लोक के रूप में है, ठीक है। जैसे आप manusmriti को पढ़ोगे आपको किताब मार्केट में मिल जाएंगे, तो वहाँ पर वह श्लोक के रूप में लिखा गया है। जैसे संस्कृत में श्लोक के रूप में गीता को लिखा गया, उसी तरह से manusmriti को भी श्लोक के रूप में मनु के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद देखिए तीसरे पॉइंट के रूप में लिखिए, manusmriti में मलेच्छ तथा पतित दो शब्द हैं, इससे सवाल बार बार पूछा जाता है। मलेच्छ तथा पतित दो शब्दों का प्रयोग भारतीय इतिहास का प्रथम ऐसा ग्रंथ है कौन? manusmriti, जिसमें इन दोनों शब्दों का प्रयोग किया गया है। उसके बाद इसमें इकसठ, सिक्सटी वन वर्ण संकर हाइब्रिड बोलते हैं अंग्रेजी में इसको, जातियों का उल्लेख किया गया है।
जातियों का उल्लेख किया गया है। वर्ण संकर जाति का क्या अर्थ होता है साथियों? जिसमें अनुलोम विवाह, विवाह और प्रतिलोम विवाह, दो विवाह होता था, जिसमें एक व्यक्ति मान लीजिए कि मेल अपर कास्ट का है, उसके बाद अपर कास्ट या अपर वर्ण जो आप कहना चाहते हैं कहिए, और फीमेल यदि लोअर कास्ट की है, लोअर वर्ण की है, तो उसके बाद जो उनके साथ जो शादी होता था उसे बोला जाता था अनुलोम विवाह, यानी यह जायज है। लेकिन प्रतिलोम विवाह का जिसका अर्थ है उल्टा है, जो कि जायज नहीं है, जिसमें आ, फीमेल जो होती थी वह अपर कास्ट की होती थी और मेल जो होता था वह लोअर कास्ट का होता था। ठीक है, तो इन दोनों शादी से जो प्रोडक्शन हुआ, जो बच्चे उत्पन्न हुए, वह सारे के सारे वर्ण संकर जाति में चले गए। उसके अलावा दो अन्य वर्ण या दो अन्य जाति के बीच जब शादी होता है, उसके उपरांत जो बच्चे पैदा लेते हैं उसे वर्ण संकर जाति के अंतर्गत परिणत कर दिया जाता है। तो आप देखोगे पोस्ट मौर्यन फेज ऐसा है जब हमारे पास हिंद यवन से लेकर के शक, सातवाहन, कुषाण सब बाहर से चल करके आ रहे हैं, और वो लोग बाहर से चल करके आते हैं तो ऐसा नहीं कि आक्रमण करके गजनबी की तरह लौट गए, बल्कि आक्रमण करने आए और फिर भारत में ही वो लोग बस गए। तो भारतीय महिलाओं के साथ उन्होंने वैवाहिक संबंध स्थापित किया। तो उसके बाद जो बच्चे प्रोड्यूस हुए, जो बच्चे निकल करके आए, उन सारे बच्चों को, उन सारे पॉपुलेशन को वर्ण संकर जाति के अंतर्गत रखा गया। तो पोस्ट मौर्यन डायनेस्टी में, पोस्ट मौर्यन फेज में वर्ण संकर जातियों का उल्लेख बहुत ज़्यादा मिलता है। इसीलिए manusmriti में 61 टाइप्स के वर्ण संकर जाति का उल्लेख किया गया है। क्लियर है? और स्पेशली manusmriti में जो वर्ण संकर जातियां जो प्रोड्यूस हो रही थी, उनको समाज में कैसे जगह दिया जाए, उनको कौन सा स्थान दिया जाए, उनको ब्राह्मण के अंतर्गत रखा जाए, क्षत्रिय के अंतर्गत रखा जाए, या फिर वैश्य के अंतर्गत रखा जाए, या फिर शूद्रों के अंतर्गत रखा जाए, इन तमाम चीज़ों के बारे में ही manusmriti में चर्चा की गई थी। ठीक है, उसके बाद इसमें विवाह के बारे में भी चर्चा किया गया है, मैरिज, जिसमें बताया गया है कि आठ प्रकार के विवाह होते हैं। यदि आपने वैदिक धर्म वाले लेक्चर को देखा होगा, और यदि आपने नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाना, वहाँ पे वैदिक धर्म यानी वैदिक युग के नाम से एक लेक्चर मिलेगा, उसमें लगभग आठ से दस लेक्चर होंगे, आप सभी को देख लीजिएगा। वहाँ पे हमने डिटेल में बताया है आठ विवाह कौन-कौन विवाह थे और कौन-कौन सा विवाह जायज था, प्रेम विवाह क्या था, इन तमाम चीज़ों के बारे में हमने वहाँ पे डिटेल में चर्चा की है, तो आपको निश्चित तौर पे उसे देखना चाहिए। manusmriti में आठ प्रकार के विवाह की चर्चा की गई है। उसके बाद इन्होंने बताया है धन के अधिकार यानी संपत्ति के अधिकार पे manusmriti चर्चा करता है।
इसमें बताता है कि संपत्ति पे महिलाओं का अधिकार नहीं होता है, बल्कि संपत्ति पे सिर्फ और सिर्फ पुरुषों का अधिकार होता है। इन्होंने धन के बारे में बताया है कि दो प्रकार के धन होते हैं, पहला चल संपत्ति मूवेबल संपत्ति और दूसरा इमूवेबल यानी अचल संपत्ति जो चल नहीं सकता है। जैसे जमीन अचल संपत्ति है, चल संपत्ति आपका पैसा है, अचल संपत्ति आपका सोना है, ये, ये तमाम सारी चीज़ें। तो दो तरह की संपत्ति है, चल एवं अचल। बताया गया कि परिवार का जो मुखिया होता है वह पिता या फिर पिता के मर जाने के बाद लड़की का उसका बड़ा भाई होता है, लेकिन किसी भी हाल में उस घर की महिलाएं चल एवं अचल संपत्ति की मुखिया नहीं हो सकती है। यानी संपत्ति के अधिकार के बारे में बताया गया कि जो परिवार का मुखिया होगा, जो पिता या फिर लड़की का बड़ा भाई होगा, वही संपत्ति का हेड होगा, मुखिया होगा। <clears throat> क्लियर है? चलो, संपत्ति के बंटवारे के बारे में बात भी की गई है, ठीक है। संपत्ति के बंटवारे के बारे में बातें हुई है। उस प्रथा को बोला जाता है उदगाह या उगाह नियम। उदगाह या उगाह नियम, इसको आप लिख लीजिएगा। उसके अलावा बताया जाता है कि चल एवं अचल संपत्ति पे किसका अधिकार होगा, तो हमने बताया था आपको किसका अधिकार होगा, पिता का। इस नियम को दरअसल बोला गया है दाय भाग नियम। यह आपसे सवाल पूछा जाता है, दाय भाग नियम क्या है, तो आप बता सकते हो कि मनु के द्वारा लिखी गई स्मृति manusmriti में संपत्ति के अधिकार की चर्चा की गई है, जिसमें बताया गया है कि संपत्ति के अधिकार किसके अंतर्गत आते हैं या फिर संपत्ति पे किस व्यक्ति का अधिकार होता है। इस नियम को ही, इस प्रथा को ही दरअसल दाय भाग नियम कहा गया है भारतीय इतिहास में। उसके अलावा संपत्ति के बंटवारे की प्रथा को क्या कहा गया है, उदगाह एवं उघाह नियम। इसलिए इन दोनों चीजों को आप ध्यान से समझिएगा। उसके बाद देखिए, स्त्री के संपत्ति पे किसी भी प्रकार के अधिकार को यह खारिज करता है, पॉइंट वाइज लिखना इसको। उसके बाद लिखना, बताता है कि लड़की के भाई के पास यह उसका मौलिक कर्तव्य है, मौलिक कर्तव्य नहीं बोल करके बोलिए नैतिक कर्तव्य है उसका कि वह अपने संपत्ति के एक बटा चार हिस्सा को खर्च कर करके अपनी बहन का विवाह कर सके, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बताया कि राजपद जो होता है वह दैवीय होता है, यानी राजा की देव तुलना इन्होंने देवता से की है। इन्होंने कहा कि राजा वही व्यक्ति बनता है जो देवता के अनुकूल होता है, यानी देवता ही उसको पृथ्वी पर राजा बनाकर भेजते हैं। तो राजा का जो पद है इनके अनुसार दैवीय पद है, किनके अनुसार? मनु के अनुसार। लेकिन याज्ञवल्क्य के अनुसार दैवीय नहीं होगा, आगे हम लोग उसमें भी चर्चा करेंगे। आगे देखिए, manusmriti में ऋण, लोन एवं सूद की चर्चा की गई है। सूद आप जानते हैं, सूदखोर जो होते थे, ठीक है, जिनको सूद दिया जाता था और फिर ब्याज नहीं चुकाते थे, वह व्यक्ति सूदखोर कहलाते थे। देखो यहाँ पे ऋण एवं सूद की चर्चा की गई है और बताया गया है कि यहाँ पर पंद्रह प्रतिशत, ठीक है, पंद्रह प्रतिशत आपसे वार्षिक लोन लिया जाता था। जैसे आप किसी से सूद लेते थे तो पंद्रह प्रतिशत के ब्याज पर, पंद्रह प्रतिशत का वार्षिक ब्याज पे, ठीक है, आपको पैसे दिए जाते थे।
उसके अलावा सती प्रथा पे और पर्दा प्रथा पे, ठीक है, सती प्रथा और पर्दा प्रथा, इन दोनों पर manusmriti चुपचाप है, मौन है, किसी भी तरह की कोई भी बात नहीं करता है। उसके अलावा सात प्रकार के दास की चर्चा की है। आपको पता होगा कौटिल्य ने कितनी प्रकार की चर्चा की थी, नौ प्रकार के दास की चर्चा की थी। उसके अलावा जब मेगास्थनीज चलकर आया था तो उन्होंने भी सात प्रकार के दासों की चर्चा की थी। तो यहाँ पर manusmriti कितने प्रकार के, सात प्रकार के दास की चर्चा करता है, तेरह प्रकार के संस्कार की चर्चा करता है, उसके बाद अठारह प्रकार के अपराधों की चर्चा करता है। क्लियर है। उसके अलावा नियोग प्रथा पर यह मौन है। नियोग प्रथा क्या होता है वह हम लोग yagvalakya smriti में बात करते हैं, तो नियोग प्रथा पर भी ये लोग मौन है। उसके अलावा विवाह के लिए इन्होंने जो टाइम निर्धारित किया था वह मेल के लिए शुरुआती दौर में चौबीस साल था, आगे चल करके यह तीस साल हो जाता है, और फीमेल के लिए शुरुआती दौर में आठ साल था और फिर आगे चल करके यह बारह साल हो जाता है। आप देखो कितना गैप है, ठीक है, इतना गैप है। लेकिन यही मामले में आप देखोगे याज्ञवल्क्य, तो इन्होंने जो डेट निर्धारित किया है, इन्होंने जो एज निर्धारित किया है वह बिल्कुल मनु से अलग है और बहुत ही लिबरल अप्रोच है किसका, याज्ञवल्क्य का। आगे बात करते हैं। अब देखो manusmriti पे कई तरह की टीकाएं भी लिखी गई, तो किन किन लोगों ने टीका लिखा एक बार नाम लिख लीजिएगा, इससे आपसे सवाल पूछे जाते हैं। manusmriti पे टीका लिखने वालों में मेधातिथि हैं, उसके अलावा कुल्लुक भट्ट हैं और गोविंद राज हैं। कौन कौन? मेधातिथि, कुल्लुक भट्ट और गोविंदराज, और चौथे नंबर पे है भारुचि। इन चार व्यक्तियों ने manusmriti पे टीकाएं लिखी है। इसके अलावा manusmriti में श्रेणी व्यवस्था की चर्चा की गई है। श्रेणी क्या होते थे? व्यापारियों के समूह को श्रेणी कहते थे, जो कि गिल्ड सिस्टम चल रहा था इस समय। उसके अलावा दूत कीड़ा, ठीक है, दूत क्रीड़ा जो कि एक प्ले होता था खेलने के लिए, ठीक है, इसके बारे में इसमें आलोचना की गई है कि राजा को किसी भी तरह का दूत क्रीड़ा नहीं करना चाहिए। उसके अलावा एक बात और लिखिएगा, बहुपतित्व विवाह, ठीक है, बहुपतित्व विवाह का क्या अर्थ है? एक पत्नी के एक औरत के कई सारे पति, इसकी आलोचना की गई है। किसमें? manusmriti में इसकी आलोचना की गई है। क्लियर है? तो manusmriti के बारे में इतनी ही सारी बातें हैं। यदि इतनी सारी बातों को आप क्लियर कर लेते हो, याद कर लेते हो, समझ लेते हो, तो फिर manusmriti से जो भी सवाल आएंगे लगभग आप हर एक सवाल को बनाने की स्थिति में होंगे। चलिए ध्यान रखिएगा, बस आप ईमानदारी से मेहनत कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं दूसरे स्मृति की तरफ, जिसका नाम है yagvalakya smriti. यह दोनों कॉन्टेम्प्रेरी व्यक्ति है। याज्ञवल्क्य भी सेकेंड सेंचुरी बीसी के हैं, ठीक है। उसके बाद याज्ञवल्क्य ने भी बात की है। देखिए याज्ञवल्क्य का जो अप्रोच है वह काफ़ी लिबरल अप्रोच है। यह अप्रोच में काफ़ी उदार है और यहाँ पर यह बहुत ही हार्श है, हार्ड है ये, ठीक है। चलो याज्ञवल्क्य ने भी बताया कि एक भाई को अपनी बहन के विवाह के लिए उसके संपत्ति का एक बटा चार हिस्सा उसके विवाह पे खर्च करना चाहिए, लेकिन इसके बारे में कोई ऐतिहासिक प्रमाण नहीं मिलता है। नहीं manusmriti सिद्ध कर पाता है, नहीं yagvalakya smriti सिद्ध कर पाता है, लेकिन इस तरह की चर्चा यहाँ पर मिलती है। उसके बाद यहाँ पर द्यूत क्रीड़ा को जायज ठहराया गया, ठीक है। द्यूत क्रीड़ा क्या है? जो कि राजा लोग खेलते थे उसी को बोला गया है, ठीक है, उसी खेल को बोला गया है। तो यहाँ पर देखो इसको जायज माना गया है, यहाँ पर इसको जायज नहीं माना गया था। उसके अलावा यहाँ पर बहुपतित्व की आलोचना नहीं की गई है, ऐसा नहीं कि उसका समर्थन किया गया है, लेकिन यहाँ पर उसकी आलोचना भी नहीं की गई है, लेकिन यहाँ पर आलोचना की गई है। कहाँ पर? manusmriti में। देखो दोनों को आप कंपैरिजन करके पढ़ोगे, कंपेयर करके पढ़ोगे, तब चीजें ज्यादा समझने में सहूलियत होगी। उसके बाद देखिए yagvalakya smriti में दस प्रकार के दास की चर्चा है। दास का क्या अर्थ है? गुलाम, ठीक है, दस प्रकार के दास की चर्चा है। उसके अलावा पंद्रह प्रकार के अपराध की चर्चा है, ठीक है, पंद्रह प्रकार के क्राइम की चर्चा है। उसके अलावा सोलह प्रकार के सिक्सटीन टाइप्स के संस्कार की चर्चा है, ठीक है, सोलह प्रकार के संस्कार की चर्चा है। उसके अलावा याज्ञवल्क्य ने जो विवाह के लिए एज निर्धारित किया है वह बहुत ही साइंटिफिक है और बहुत ही मॉडर्न है। कैसे? इन्होंने विवाह के लिए जो टाइम निर्धारित किया वह कहा कि फीमेल के लिए बारह साल और मेल के लिए तेरह साल होना चाहिए, यानी बहुत ही एक साल का गैप है। और देखो यहाँ पर कितने साल का गैप है, लगभग यहाँ पर फीमेल आठ थी तो लड़का चौबीस था, फिर फीमेल बारह हुई तो लड़का का उम्र तीस साल किया गया, यानी लगभग चौबीस साल का गैप है। यानी देखो आठ साल और यहाँ चौबीस, यानी सोलह साल का गैप है, माफ करना सोलह साल का गैप है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर गैपिंग कितना ज़्यादा है, यहाँ पर गैपिंग कितना कम है। ये बहुत ही ट्रेडिशनल अप्रोच है, बहुत ही साइंटिफिक अप्रोच है, बहुत ही लिबरल अप्रोच है। उसके बाद बात करते हैं, इन्होंने विधवा को संपत्ति में अधिकार की बात की गई है। वैसे महिला जिनके पति की किसी भी कारणवश देहांत हो जाती थी तो उनको संपत्ति में अधिकार देने की बात करता है, अधिकार देने की वकालत करता है। कौन करता है? याज्ञवल्क्य करते हैं अपने yagvalakya smriti में। उसके बाद देखिए इन्होंने नियोग प्रथा को जायज माना है, ठीक है, नियोग प्रथा को जायज माना है। क्या नियोग प्रथा वह होता था जिसमें एक महिला के पति की देहांत हो जाती थी या फिर उनके पति किसी कारणवश या किसी बीमारीवश वह पिता नहीं बन सकते थे, तो महिला के पास यह अधिकार था कि वह अपने पति के भाई के साथ वैवाहिक संबंध या संभोग कर अपने पुत्र को जन्म दे सकती थी। इसी सिस्टम को बोला गया है नियोग प्रथा। और यह बहुत ही ट्रेडिशनल अप्रोच है और बहुत ही साइंटिफिक अप्रोच भी है, बहुत पहले से चला आ रहा है हमारे सोसाइटी में।
अब भी इस तरह की चीजें कई जगह पर आपको देखने को मिलेगी। अब देखिए, पुत्र का जन्मना अधिकार की भी बात करता है कौन? yagvalakya smriti. उसके बाद yagvalakya smriti पे जो टीका लिखी गई वहां पर भी तीन चार लोगों ने लिखा है। पहले का नाम है विश्वरूप, ठीक है। यह नाम को जरूर याद रखिएगा साथियों, इससे सवाल आपसे हमेशा पूछा जाता है। विश्वरूप हैं, उसके बाद अपरहार्क हैं, इनको शिलाहार राजा भी बोला गया है। उसके अलावा विज्ञानेश्वर जिनकी किताब है मिताक्षरा, तो मिताक्षरा किताब जो है दरअसल एक प्रकार का टीका है, किस पर? yagvalakya smriti पे ही लिखी गई टीका है। उसके बाद एक पॉइंट और लिखिएगा, विज्ञानेश्वर हुए दरअसल पंद्रह प्रकार के दास की चर्चा करता है, कौटिल्य नौ प्रकार के दास की चर्चा करता है और नारद स्मृति में पंद्रह प्रकार के दास की चर्चा की गई है। उसके अलावा दस प्रकार के अपराधों की चर्चा की गई है। यह सब पॉइंट को आप स्टार मार्कर लिखिएगा, आपसे एग्जामिनेशन में डायरेक्ट सवाल पूछे जाते हैं। manusmriti में निम्नलिखित में से कितने प्रकार के दासों की चर्चा की गई है, या निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट manusmriti के साथ मेल नहीं खाता है, तो आपको तीन चार स्टेटमेंट दे दिए जाएंगे। तो आप जब तक आप सारे स्टेटमेंट को नहीं पढ़ेंगे ढंग से, पूरे के पूरे manusmriti को आप नहीं याद कीजिएगा ढंग से इतने पॉइंट को, तो फिर आप सवाल बनाने की स्थिति में नहीं होंगे। इसलिए ईमानदारी के साथ मेहनत कीजिएगा। आगे आते हैं तीसरे नंबर पे, और तीसरे हैं भास, ठीक है। भास उस समय के राइटर हैं जिन्होंने कई तरह के नाटक लिखे हैं और इनके इन्होंने लगभग तेरह प्रकार की रचनाएं की, ठीक है। इनके तेरह रचनाएं हैं, लेकिन दो ही रचना है जो पोस्ट मौर्यन फेज को पढ़ने में सहायक है। कौन कौन? एक का नाम है प्रतियौगंधरायण, ठीक है, प्रतियौगंधरायण। उसके अलावा स्वपनवासबद्धतम, यह पहला पूर्ण नाटक है, पहला पूर्ण नाटक है। इससे पहले जितने भी नाटक लिखे गए थे वह अपूर्ण थे, वह अधूरे नाटक थे। यहाँ पर नाटक को पूरा पूरा लिखा गया है। उसके बाद देखिए इनके और ग्रंथ हैं जिसमें है सूत्रालंकार है, एक है ब्रज सूची, बुद्ध चरित है, सौंदरानंद है, सारिपुत्र प्रकरण है और महायान शतोत्पाद है। यह सभी ग्रंथ को आप लिख लीजिएगा। ब्रज सूची के बारे में आप ब्रैकेट में लिखिएगा, ब्रज सूची भारतीय इतिहास का पहला और ए, पहला ऐसा ग्रंथ है जिसमें जाति व्यवस्था की आलोचना की गई है। जैसे प्राचीन भारतीय इतिहास के ग्रंथ को उठाएंगे तो वहां पे अमूमन तौर पे जाति व्यवस्था की आलोचना नहीं की गई है, लेकिन ब्रज सूची में जाति व्यवस्था की आलोचना की गई है। ब्रज सूची ब्रजयानियों का ग्रंथ था, ठीक है, जो कि महायान से ही निकला हुआ एक संप्रदाय था। किसके द्वारा? कालचक्र के द्वारा। चलो, बुद्ध चरित में बुद्ध के लाइफ की चर्चा की गई है, ठीक है, बुद्ध चरित में बुद्ध के लाइफ की चर्चा की गई है। और उसके बाद, अच्छा माफ करना यार, ये सब आ, भास की रचनाएं तो दो ही है मेरे ख्याल से, हाँ।
भास की रचनाएं दो है, यहाँ से आप इसको ये कर लीजिए। देखिए यह दो रचना है भास की, प्रतियौगंधरायण और स्वपनवास बद्धतम। यहाँ पर मैंने नाम लिखना भूल गया था, आप यहाँ पर नाम लिख लो अश्वघोष। देखो अश्वघोष, अश्वघोष की लिखी हुई यह किताबें हैं कौन कौन? सूत्रालंकार, ब्रज सूची, बुद्धचरित और सौंदरानंद और सारिपुत्र प्रकरण और महायान शतोत्पाद। ठीक है, अब देखो ब्रज सूची में जाति व्यवस्था की आलोचना की गई है क्योंकि यह बौद्ध धर्म से रिलेटेड टेक्स्ट है। उसके बाद बुद्ध चरित में बुद्ध के जीवन की बात की गई है। सौंदरानंद में बुद्ध का भाई नंद एवं उनकी राजकुमारी, उनकी जो कन्या थी, उसके बारे में जिक्र किया गया है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मैंने लिखना भूल गया था, उसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी। आगे बात करते हैं हम लोग चौथे नंबर के ग्रंथ पे, और चौथा हमारे पास है मिलिंद पन्हो। ठीक है, मिलिंद पन्हो, मिलिंद पन्हो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? मिलिंद के प्रश्न। और मिलिंद कौन है? यूनानी शासक हैं जिनका नाम है मिनांडर, और भारत के बौद्ध धर्म के आचार्य हैं नागसेन। तो उन दोनों के बीच में एक इंटेलेक्चुअल टॉक होता है, उसके बाद मिलिंद बौद्ध धर्म को एडॉप्ट कर लेते हैं। तो उस दौरान मिलिंद जो भी सवाल पूछते हैं किनसे? नागसेन से, उन सवाल को ही और उनके जवाब को ही कलेक्ट करके एक ग्रंथ के रूप में लिखा गया, उसी को बोला गया मिलिंद पन्हो। इसके बारे में हमने आपको पिछले लेक्चर में बताया था, जब हम लोग यूनानी शासकों के बारे में पढ़ाई कर रहे थे, वहां पे इसके बारे में हमने डिटेल में चर्चा की थी, वहां पर जाकर उसको आप देख लीजिएगा। इसीलिए यहाँ पर हम लोग सांकेतिक तौर पे इसको पढ़ेंगे। पांचवें नंबर पे है महाभाष्य, जो कि पतंजलि के द्वारा लिखी गई है, और हमने आपको बताया था कि पतंजलि पुष्यमित्र शुंग के दरबार के पुरोहित थे। ठीक है, तो इन्होंने महाभाष्य नामक एक टीका लिखी थी, और इसमें क्या लिखा? यह संस्कृत है, यह संस्कृत में लिखा गया है, उसके अलावा यह व्याकरण पे लिखी गई टीका है। ठीक है, क्लियर है? कौन से व्याकरण के ग्रंथ? पाणिनि का अष्टाध्यायी पे, पाणिनि ने एक किताब लिखी थी अष्टाध्यायी व्याकरण पे, और इसी पे लिखी गई टीका है महाभाष्य, किसके द्वारा? पतंजलि के द्वारा। सवाल आपसे पूछा जाता है पता महाभाष्य के लेखक कौन है, उसके अलावा पतंजलि किसके दरबार में रहते थे, ठीक है, या किसके दरबार के पुरोहित थे? तो वह पुष्यमित्र शुंग के दरबार में रहते थे। जब हम लोग शुंग वंश पढ़ रहे थे तो वहां पे हम लोगों ने डिटेल में इसकी चर्चा की थी। उसके अलावा गार्गी संहिता के बारे में लिख लें। गार्गी संहिता एक प्रकार का एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड यानी ज्योतिष ग्रंथ है, एस्ट्रोलॉजी पर आधारित ग्रंथ है। इसमें भी उस समय के सामाजिक व्यवस्था के बारे में जिक्र किया गया है। स्पेशली जब हिंद यवन लोग यानी यवन शासक जब आक्रमण करते हैं भारत पे, तो उनके आक्रमण एवं उनके द्वारा जीते गए प्रदेशों की चर्चा मिलती है गार्गी संहिता में। उसके अलावा मालविकाग्निमित्रम जो कि कालिदास के द्वारा लिखा गया एक नाटक है, और यह शुंगकालीन राजनैतिक गतिविधियां एवं सामाजिक गतिविधियां एवं पुष्यमित्र शुंग के द्वारा करवाए गए अश्वमेघ यज्ञ एवं उनके द्वारा जीते गए विजित प्रदेशों की चर्चा करता है। उसके बाद बात करते हैं दिव्यावदान के बारे में, और हमने बताया था आपको कि दिव्यावदान बौद्ध धर्म से रिलेटेड टेक्स्ट है और इसमें पुष्यमित्र शुंग को बौद्ध धर्म का संहारक यानी बौद्ध धर्म का विनाश करने वाला बताया गया है। और इसमें ही चर्चा की गई है कि बौद्ध धर्म के द्वारा बनाए गए चौरासी हजार स्तूपों को किसने तोड़वाया था? पुष्यमित्र शुंग ने तोड़वा डाला था। चलो उसके अलावा इसमें एक बात की चर्चा और की गई है कि अंतिम मौर्य वंश के शासक, ठीक है, मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहदत्त की हत्या भरी सभा में चलती परेड के दौरान ब्राह्मण व्यक्ति पुष्यमित्र शुंग के द्वारा कर दी जाती है। उसके, उसके बाद भारतीय इतिहास में एक नया अध्याय जुड़ता है जिसे आप शुंग वंश के नाम से जानते हो। उसके बाद देखो अगला हमारे पास किताब है Harshcharita. ठीक है, Harshcharita किन्होंने लिखा है आपको पता होगा। Harshcharita हर्ष के जीवनी पे यानी हर्ष के जीवनी पर आधारित ग्रंथ है। हर्ष के दोस्त बाणभट्ट जो कि हर्ष के दरबार में घूमने के लिए आया था, उन्होंने किताब लिखा था और इसमें पुष्यमित्र के बारे में चर्चा की गई है और इसमें बताया गया है कि पुष्यमित्र ने बृहदत्त की हत्या कैसे की थी, क्यों की थी, कब की थी, इसके बारे में एक एक करके यहाँ पर चित्रण किया गया है। उसके अलावा इसमें बताया गया है कि हर्षवर्धन जो है, ठीक है, Harshcharita उसे अनार्य एवं निम्न उत्पत्ति का बताता है। किसको, किसको निम्न उत्पत्ति का बताता है? बृहदत्त को। किसको? बृहदत्त को। चलो तो Harshcharita के बारे में हम लोग और डिटेल में पढ़ेंगे जब इससे हर्षकालीन सामाजिक व्यवस्था के बारे में जिक्र मिलेगी। जब हम लोग हर्षवर्धन के बारे में पढ़ेंगे वहां पर और इसको डिटेल में पढ़ाई करेंगे। फिलहाल ध्यान रखिए कि Harshcharita से हमें पुष्यमित्र शुंग के काल के सामाजिक गतिविधियां एवं राजनीतिक गतिविधियों के बारे में भी जानकारी प्राप्त होती है। उसके बाद दसवें नंबर पर टेक्स्ट है हमारा थेरावली। ठीक है, थेरावली, थेरावली के राइटर हैं मेरुतुंग। यह जैन धर्म से रिलेटेड टेक्स्ट है। देखिए कोई भी टेक्स्ट पढ़िए तो सबसे पहले ध्यान जरूर रखिए कि यह किस धर्म से रिलेटेड है, इसके लेखक कौन है और इसमें किस चीज के बारे में चर्चा की गई है। थेरावली मेरुतुंग के द्वारा लिखा गया, चौदहवीं सदी के लेखक हैं और यह जैन लेखक है। जैन लेखक हैं। चौदहवीं सदी काफी लंबा फेज है, लेकिन इन्होंने लिखा है पोस्ट मौर्यन फेज पे। जैसे आज आप ancient history में रिसर्च करते हो, मान लो आप सिंधु घाटी सभ्यता पे रिसर्च कर रहे हैं, तो आप आज इक्कीसवीं सदी में है लेकिन रिसर्च आप कर रहे हैं इक्कीसवीं सदी ईसा पूर्व की बात कर रहे हैं। उसके बाद करते हैं बाद हम लोग इसमें पुष्यमित्र के बारे में चर्चा की गई है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद हमारे पास है sushrut sanhita.
सुश्रुत एक व्यक्ति हैं जो कि मेडिकल साइंस से रिलेटेड व्यक्ति हैं, तो इन्होंने एक संहिता तैयार की, इसको मेडिकल साइंस से रिलेटेड माना जाता है। इसमें 121 प्रकार के उपकरणों की चर्चा है जिनका इस्तेमाल शल्य, जिसको अंग्रेजी में आप ऑपरेशन बोलते हो, ऑपरेशन करने के लिए किया जाता था। उसके अलावा sushrut sanhita में मोतियाबिंद नामक बीमारी एवं पथरी नामक बीमारी के इलाज के बारे में चर्चा की गई, उनके इलाज के बारे में बताया गया है। उसके बाद आते हैं लास्ट हमारे पास है charak sanhita. और charak sanhita के बारे में लिखिए, charak sanhita को भारतीय मेडिकल साइंस का, इंडियन मेडिकल साइंस का विश्वकोश कहा जाता है। विश्वकोश, जैसे शब्दकोश होता है, डिक्शनरी जिसको बोलते हो। उसके बाद ध्यान रखना, इसमें ज्वर के यानी फीवर जिसको बोलते हो, कुष्ठ की, मिर्गी की एवं यक्ष्मा जैसे रोगों के इलाज के बारे में बताया गया है। यानी भारतीय मेडिकल साइंस पे यदि प्राचीन भारत में जाएंगे तो सबसे बड़ी पुस्तक लिखी गई, उसका नाम है charak sanhita. आज भी आप मेडिकल कॉलेजेज में जाओगे तो वहाँ पर हॉस्टल का नाम सुश्रुत के नाम पे होता है या फिर चरक के नाम पे आपको मिलेगा। उसके बाद वनस्पति शास्त्र, ठीक है, वनस्पति शास्त्र एवं रसायन शास्त्र के बारे में भी यहाँ पर चर्चा की गई है। वनस्पति शास्त्र को क्या बोलते हैं अंग्रेजी में? बोटनी, ठीक है, बोटनी एवं केमिस्ट्री, ठीक है, केमिस्ट्री, इन दोनों के बारे में भी चर्चा की गई है charak sanhita के अंतर्गत। उसके अलावा charak sanhita में उन पेड़ पौधों के बारे में बताया गया है जिनका प्रयोग उस समय मेडिकल या मेडिकल नहीं मेडिसिन बनाने के लिए किया जाता था। यानी जिन पेड़ पौधों का प्रयोग दवा बनाने के लिए किया जाता था उन पेड़ पौधों का जिक्र कहाँ किया गया है? charak sanhita के अंतर्गत किया गया है। तो यह तमाम तरह के ग्रंथ थे जिनको पढ़ने के बाद आप post Mauryan literature के बारे में एक अच्छी खासी जानकारी जुटा पाएंगे और पोस्ट मौर्यन के बारे में आप सामाजिक, राजनीतिक एवं आर्थिक, सांस्कृतिक गतिविधियों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। तो चलिए साथियों, आज के लेक्चर में इतना ही, इसको यहीं पे ख़त्म करते हैं। ध्यान रखिएगा अभी थोड़ी व्यस्तता चल रही, इसलिए लेक्चर थोड़ा लेट से जाएगा, इसलिए जिस तरह से लेक्चर जा रहा है आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहिए और आप मेहनत करके पढ़ाई करते रहिए। ध्यान रखिएगा हम लोगों का टारगेट है जून 2021 का एग्जामिनेशन, उससे पहले कोशिश करेंगे हम लोग सारे चीज़ों को ख़त्म करने की। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए आप अपना एवं अपनों का ख्याल रखिए, लोगों से प्यार करते रहिए और आप हमारे साथ बने रहिए। वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एवं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। चलिए फिर बाय बाय, टेक केयर।